तो अगर किसी इंसान ने इस क्लास में थर्ड ईयर में gate exam में रैंक निकाला ना, पचास के अंदर, सौ के अंदर, पूरे क्लास में वो स्टार बन जाएगा। अलग नजरिए से देखेंगे, हर इंसान आपको अलग नजरिए से देखेगा।
ओके, हाय एवरीवन। जैसे कि आप सबको पता है कि gate exam में इस बार एक नया paper इंट्रोड्यूस हुआ है, डेटा साइंस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, और इसका सिलेबस बहुत ही औसम है। और इस सिलेबस में से मैं यूट्यूब पे आपको मैथमेटिक्स का हिस्सा पूरा सिखाऊंगा। मुझे टाइम चाहिए होगा इनफ, gate 2024 से पहले हम कितना कवर कर सकते हैं देखते हैं। मैं कुछ प्रॉमिस नहीं करना चाहता पहले, विदाउट प्रॉमिस अगर मैं ज़्यादा डिलीवर कर पाऊंगा तो मैं ज़्यादा खुश रहूँगा। तो यहाँ पे ये प्रोबेबिलिटी Statistics आपका एक सब्जेक्ट है, लीनियर अलजेब्रा ये दूसरा सब्जेक्ट है, और कैलकुलस एक चैप्टर है, अभी भी आप समझ सकते हो। मतलब कैलकुलस का थोड़ा सा रिक्वायरमेंट है, वो क्या है वो आप मशीन लर्निंग करते हुए समझ जाओगे। पर समझो कि मैक्सिमा, मिनिमा, डेरिवेटिव, ग्राफ्स, ये सब कैलकुलस में हमें आ, सीखना है एक तरह से। बाकी प्रोबेबिलिटी डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि हमें फाइनली प्रेडिक्शंस लेने हैं, राइट? हमें मशीन लर्निंग में क्या करना होता है सर? प्रेडिक्शंस लेना होता है। ठीक है, हम एक अनसर्टेन सिचुएशन का प्रेडिक्शन लेंगे। क्या सिर्फ प्रेडिक्शन लेने से हमारा काम हो जाएगा? नहीं, हमें बताना होगा ना कि हम कितने कॉन्फिडेंट है सर हमारे प्रेडिक्शन के साथ। तो हमारी probability of any particular event बताना होता है कि हम कितने कॉन्फिडेंट है सर, जीरो से लेके वन के बीच में हम कितने कॉन्फिडेंट हैं। तो इसलिए प्रोबेबिलिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि फाइनली मशीन लर्निंग सिस्टम्स को प्रेडिक्शंस लेने होते हैं। और Statistics, क्योंकि फाइनली डेटा को समझना है, डेटा के बेसिस पे कुछ कंक्लूजन निकालने हैं, तो Statistics का इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है। लीनियर अलजेब्रा, एक बेसिक सा एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि अगर आप टू क्रॉस टू इमेज समझोगे, टू क्रॉस टू मतलब बहुत ही मैं एक आइडियल एग्जांपल ले रहा हूँ, इतना छोटा इमेज हम बनाते नहीं एक्चुअली। टू क्रॉस टू इमेज मतलब फोर पिक्सल्स वाला इमेज, यहाँ पे पहला पिक्सल है, यहाँ पे दूसरा, यहाँ पे तीसरा, यहाँ पे चौथा। और अगर ये ब्लैक एंड वाइट या फिर ग्रे स्केल इमेज है, ब्लैक एंड वाइट इमेज तो नहीं होता, ग्रे स्केल इमेज होता है। अगर ये ग्रे स्केल इमेज है तो ये टू डायमेंशनल इमेज है, ऐसा हम समझ सकते हैं। ठीक है, मतलब यहाँ पे पिक्सल्स का वैल्यू, हर पिक्सल का वैल्यू वन टू थ्री फोर, जो ये चार पिक्सल्स हैं, ये चारों पिक्सल्स का पिक्सल्स का वैल्यू जीरो से लेके टू फिफ्टी फाइव के बीच में कुछ भी हो सकता है। ठीक है, ये आप सीखोगे मशीन लर्निंग में जब इमेजेस के साथ आपको डील करना होगा। और तो आप इस इमेज को ना, क्योंकि ये टू डायमेंशनल है फाइनली, आप इसे मैट्रिक्स के फॉर्म में लिख सकते हो। पहले पिक्सल का वैल्यू यहाँ पे लिख सकते हो, दूसरे पिक्सल का यहाँ पे, तीसरे पिक्सल का यहाँ पे, फोर्थ पिक्सल का यहाँ पे। तो फाइनली आपको मैट्रिक्स के साथ काम करना है, राइट, मैट्रिक्स के साथ। तो मैट्रिक्स के साथ काम करना है तो लीनियर एल्जेब्रा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर बन जाता है। तो मैंने ऊपर ऊपर हाई लेवल व्यू दिया है कि ये मैथमेटिक्स के टॉपिक्स क्यों इंपॉर्टेंट है सर, अगर आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डेटा साइंस के दुनिया में जाना चाहते हो। तो मैं स्टार्ट करूंगा अपना डिस्कशन सबसे पहले सब्जेक्ट से, जो है प्रोबेबिलिटी Statistics। इसमें हमें सबसे पहले सीखना होगा सर काउंटिंग क्या होता है, मतलब बेसिक प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग क्या है। Counting with regard to order, मतलब ऑर्डर हमारे लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है जब भी हम काउंट कर रहे हैं। काउंटिंग जब हमारे लिए ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं है, इन दोनों का डिफरेंस समझना है एक तरह से। इसे हम कहते हैं परम्यूटेशंस। इसे क्या कहते हैं सर? ऐसे काउंटिंग को हम कहते हैं परम्यूटेशंस, ऐसे काउंटिंग को हम कहते हैं कॉम्बिनेशंस। तो ये आपके सिलेबस के सबसे पहले दो टॉपिक हैं। तो इसका एक डिटेल डिस्कशन मैं करने की कोशिश करूंगा अपने यूट्यूब चैनल पे। तो स्टार्ट करता हूं मैं अपना डिस्कशन। सबसे पहला एग्जाम्पल, ठीक है, वाइट पेन यूज करते हैं। सबसे पहला example, you have a gift card, आपके पास एक गिफ्ट कार्ड है फ्रॉम ए मेजर रिटेलर, मतलब एक रिटेलर है जो बहुत फेमस है, उसका गिफ्ट कार्ड है आपके पास, which allows you to buy. ठीक है, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, ओके रिकॉर्डिंग ऑन है, मुझे थोड़ा कंफ्यूजन था कि रिकॉर्डिंग ऑन है कि नहीं। आपके पास एक गिफ्ट कार्ड है from a major retailer which allows you to buy one item. आपके गिफ्ट कार्ड से आप एक आइटम कोई भी खरीद सकते हो, सिर्फ एक आइटम, ठीक है, ये कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, सिर्फ एक आइटम। वो आइदर शर्ट हो सकता है या फिर पैंट हो सकता है। तो आप कितने वेज में अपने गिफ्ट कार्ड को यूज कर सकते हो, मतलब गिफ्ट कार्ड को यूज करने के आपके पास कितने वेज हैं सर, कितने तरह से आप गिफ्ट कार्ड को यूज कर सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल, अगर आप गिफ्ट कार्ड इस ग्रीन टी शर्ट को यूज करने के लिए यूज करोगे, मतलब ग्रीन टी शर्ट को बाय करने के लिए यूज करोगे, तो आपका गिफ्ट कार्ड एग्जॉस्ट हो जाएगा, मतलब आप बाकी की चीजें खरीद नहीं सकते, ठीक है। ये एक तरीका है कि आप gift card green T shirt को खरीदने के लिए यूज करो। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, आप व्हाइट टी शर्ट को खरीदने के लिए यूज करो। एक बार आपने गिफ्ट कार्ड यूज कर लिया एक टी शर्ट को बाय करने के लिए, गिफ्ट कार्ड आपका एग्जॉस्ट हो गया, तो आप सिर्फ व्हाइट टी शर्ट ही खरीद सकते हो। तीसरा तरीका क्या हो सकता है कि मैं ब्लू टी शर्ट खरीदने के लिए यूज कर सकता हूँ। चौथा तरीका क्या हो सकता है, मैं रेड टी शर्ट खरीदने के लिए यूज कर सकता हूँ। पांचवा तरीका क्या हो सकता है कि मैं ब्लू पैंट लेने में इंटरेस्टेड हूँ और मेरा गिफ्ट कार्ड एग्जॉस्ट हो जाएगा क्योंकि मैंने ब्लू पैंट ले लिया है।
या फिर मैं रेड पैंट ले सकता हूँ गिफ्ट कार्ड से, और जब भी मैं रेड कार्ड रेड पैंट ले लूंगा मेरा गिफ्ट कार्ड एग्जॉस्ट हो जाएगा, वापस उसे यूज नहीं कर सकता क्योंकि कंडीशन वैसा दिया गया है, which allows you to buy only one item. या फिर मैं gift card white pant use करने के लिए यूज कर सकता हूँ, फिर मेरा गिफ्ट कार्ड एग्जॉस्ट हो जाएगा। तो हमने कितने पॉसिबल वेज देखे सर? हम अपना गिफ्ट कार्ड सेवन पॉसिबल वेज में यूज कर सकते हैं। अभी इसे थोड़ा आ, क्योंकि इतना ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन तो होगा नहीं, तो हमने जो अंडरस्टैंडिंग डेवलप की है उसे एक मैथमेटिकल इक्वेशन या फिर फॉर्म में कन्वर्ट करना ज़रूरी है। जैसे कि आपके पास कितने शर्ट्स थे सर? आपके पास फोर शर्ट्स थे, और आपके पास कितने पैंट्स है सर? आपके पास थ्री पैंट्स हैं। अगर आप फोर शर्ट्स में से एक शर्ट खरीदना चाहते हो, ठीक है, फोर शर्ट्स में से, वापस देखो, इन चारों टी शर्ट्स या फिर शर्ट कुछ भी बोलो, इनमें से एक खरीदना चाहते हो तो आप कितने पॉसिबल वे में खरीद सकते हो? आइदर ये ले सकते हो या फिर ये ले सकते हो या फिर ये ले सकते हो या फिर ये ले सकते हो। मतलब आपके पास फोर वेज हैं सर, चार शर्ट्स में से एक शर्ट खरीदने के लिए। वैसे आपके पास तीन पैंट में से एक पैंट खरीदने के लिए कितने वेज है सर? थ्री वेज हैं। तो जब भी आपको वैसे चार शर्ट्स में से एक शर्ट खरीदने के लिए आपके पास फोर वेज हैं, थ्री पैंट्स में से एक पैंट खरीदने के लिए आपके पास थ्री वेज हैं, और आपको क्या कंडीशन दिया गया था? आप फोर शर्ट्स और थ्री पैंट्स इनमें से कुछ भी खरीद सकते हो, बस एक ही खरीदना है, मतलब और वाला कंडीशन दिया गया था। आप शर्ट्स या फिर पैंट्स में से कुछ भी ले सकते हो पर एक ही ले सकते हो, ठीक है, मतलब और वाला कंडीशन दिया गया था बीच में। आप वापस से थोड़ा रिविजिट करो क्वेश्चन को, क्या दिया गया था sir? Which allows you to buy one item, either a shirt और अ पैंट, राइट। तो मतलब और वाला कंडीशन है, तो जब भी और वाला कंडीशन आएगा आप प्लस कर सकते हो, four plus three seven ways. मतलब ये टास्क करने के लिए मेरे पास फोर वेज थे, ये टास्क करने के लिए मेरे पास थ्री वेज थे, और ये टास्क या फिर ये टास्क, मतलब और वाला ऑप्शन होगा दो टास्क के बीच में, तो मैं उन दोनों वेज को ऐड कर दूंगा, ठीक है। इसे थोड़ा आ, लिखने की कोशिश करते हैं, हमारे एडिशन रूल को थोड़ा लिखने की कोशिश करते हैं। क्या मैंने बताया अभी तक आपको?
If an action A can occur in n1 different ways, ठीक है, एक्शन ए क्या था सर हमारा? फोर शर्ट्स में से एक शर्ट्स चूज करना, फोर शर्ट्स में से एक शर्ट हमें चूज करना था। From four shirt choose one shirt. तो आपने ऐसे कितने पॉसिबल वेज देखे सर? एन वन का वैल्यू क्या था? फोर था। वैसे ही आपका एक्शन बी क्या था? थ्री पैंट्स में से चूज करना था आपको वन पैंट, राइट। तो उसके लिए आपने एन टू का वैल्यू क्या देखा? उस, उसके लिए आपने एन टू का वैल्यू देखा, थ्री पॉसिबल वेज है आपके पास। तो अगर आपको पूछा जाए then total number of ways to do actions A और बी इज, राइट, ऐसी क्वेश्चन में मेंशन था। तो हमने क्या किया सर? फोर प्लस थ्री किया is equal to seven ways. मेरे हिसाब से आप थोड़ा इंट्यूशन डेवलप कर पा रहे हो एडिशन रूल के लिए, क्योंकि हमने इससे पहले एग्जाम्पल देखा है। अभी हम अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल पे जाते हैं। उस, इस एग्जाम्पल में क्या मेंशन किया गया है वो देखना जरूरी है। You have a gift card from a major retailer which allows you to buy two items. इस बार दो आइटम्स बाय करने का मौका मिला है, और वो दो आइटम्स में क्या होना चाहिए सर? शर्ट होना चाहिए एक एंड एक पैंट होना चाहिए। मतलब एक शर्ट तो फिक्स चूज करना ही है और एक पैंट तो फिक्स चूज करना है, ठीक है। दो आइटम्स को बाय करने का मौका तो मिला, पर उसमें से एक शर्ट होना चाहिए और एक पैंट होना चाहिए, ठीक है। मेरे हिसाब से कंडीशन आपको समझ आ रहा है, दो आइटम्स चूज करने हैं, एक शर्ट होना चाहिए एक पैंट होना चाहिए। तो how many ways I can use my gift card? तो चलो देखते हैं इसे कैसे हम कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास ग्रीन टी शर्ट था, वाइट टी शर्ट था, ब्लू टी शर्ट था और रेड टी शर्ट था, राइट। तो आपने क्या किया सर? सबसे पहले आ, सारे टी शर्ट्स को ब्लू पैंट के साथ मैच करने के बारे में सोचा, ठीक है। तो ये एक तरीका है, आ, ये दूसरा तरीका है, ये तीसरा तरीका है, ये चौथा तरीका है। मतलब आप सोच सकते हो कि आप, आप सोच क्या सकते हो कि आप ग्रीन टी शर्ट और ब्लू पैंट खरीदोगे, ये एक तरीका हो सकता है। या फिर आप white T shirt and blue pant खरीदोगे, ये एक तरीका हो सकता है। या फिर आप blue T shirt blue pant खरीद सकते हो, या फिर आप red T shirt blue pant खरीद सकते हो। ये फोर, ये फोर्थ वे है। उसके बाद क्या हो सकता है, आपका फिफ्थ तरीका क्या हो सकता है कि आप green T shirt red pant खरीदो। सिक्स्थ तरीका क्या हो सकता है, white T shirt red pant खरीदो। सेवेंथ तरीका हो सक-, हो सकता है blue pant, sorry blue T shirt red pant खरीदो। एट तरीका क्या हो सकता है, आप red T shirt red pant खरीदो। अभी भी आपके पास व्हाइट वाला पैंट बचा है, ठीक है, आपके पास व्हाइट वाला पैंट बचा है, तो उसके लिए भी एनालिसिस करते हैं।
जैसे कि आप आ, ये पहला तरीका है, ये दूसरा तरीका है, तीसरा तरीका है, चौथा तरीका, ये पांचवा, सिक्स्थ, सेवेंथ, एट। तो ये नाइन्थ तरीका है सर, ग्रीन टी शर्ट को व्हाइट के साथ मैच करो, व्हाइट टी शर्ट को व्हाइट के साथ मैच करो, ये टेंथ तरीका है। इलेवेंथ तरीका क्या होगा, ब्लू टी शर्ट को व्हाइट के साथ मैच करो। ट्वेल्थ तरीका क्या होगा, रेड टी शर्ट को व्हाइट के साथ मैच करो। तो ये आपके पास कितने पॉसिबल वेज हैं सर? आपके पास पॉसिबल वेज है ट्वेल्व पॉसिबल वेज। तो इतना डिटेल एनालिसिस हम हमेशा नहीं करना चाहेंगे, राइट? हम इसे कुछ मैथमेटिकली हम समझ सकते हैं क्या क्या हुआ यहाँ पे, तो वो हम देखते हैं। हमें क्या करना था, मैच करना था शर्ट एक पैंट के साथ। आपको एक शर्ट और एक पैंट लेना है, ठीक है, एंड है दोनों के बीच में। तो हुआ क्या सर, चलो देखते हैं। एक शर्ट लेने के कितने पॉसिबिलिटीज है सर? एक शर्ट इन सॉरी एक टी शर्ट या फिर शर्ट कुछ भी समझ सकते हो। आपके पास कितने शर्ट्स हैं सर? आपके पास चार शर्ट्स हैं। चार शर्ट्स में से एक शर्ट चूज करने के कितने पॉसिबल वेज हो सकते हैं? आपके पास पॉसिबल वेज हो सकते हैं फोर वेज। मतलब आइदर आप ग्रीन टी शर्ट खरीद सकते हो, या फिर आप व्हाइट टी शर्ट खरीद सकते हो, या फिर ब्लू टी शर्ट खरीद सकते हो, या फिर रेड टी शर्ट। मतलब फोर शर्ट्स में से एक शर्ट चूज करने के आपके पास फोर वेज हैं। वैसे ही आपके पास कितने पैंट्स है सर? थ्री पैंट्स हैं। थ्री पैंट्स में से अगर आप सिर्फ एक पैंट खरीदना चाहते हो तो कित क्या क्या आपके पास ऑप्शन है? इधर आप ये खरीद सकते हो, या फिर ये खरीद सकते हो, या फिर ये खरीद सकते हो। मतलब आपके पास थ्री पॉसिबल वेज हैं। तो क्या मैं बोल सकता हूं, मैं फोर इंटू थ्री करूंगा तब मेरे पास ट्वेल्व वेज आएंगे, राइट? तो इसका मीनिंग क्या है, जब भी आपको एंड दिखाई देगा तो ये वाले टास्क के लिए नंबर ऑफ वेज देखो फोर फोर वेज है। ये वाले टास्क के लिए कितने वेज है सर? थ्री वेज है, और दोनों के बीच में एंड है तो मल्टीप्लाई करना है, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व वेज। मेरे हिसाब से ये समझना आपके लिए अभी डिफिकल्ट नहीं है। जब और होगा तब प्लस करते हैं सर, और जब भी एंड होगा, जहां पे एंड है सर, तब हमने मल्टीप्लाई किया। तो इसे अभी हम आ, और थोड़ा डिफिकल्टी लेवल बढ़ाते हैं। जैसे कि हमने अभी क्या किया सर, हमने मैच करने का डिसीजन लिया एक शर्ट एक पैंट के साथ एक शूज के साथ। ऐसे कितने पॉसिबल वेज हो सकते हैं? तो चलो अभी वापस से एनालिसिस करते हैं। इन सारे टी शर्ट्स में से एक शर्ट चूज करने के कितने पॉसिबल वेज हैं सर? आपके पास चार चॉइसेस है तो फोर वेज है, ठीक है। इन तीन पैंट्स में से एक पैंट चूज करने के कितने पॉसिबल वेज है? आपको एक पैंट चूज करना है, आपके पास कितने पॉसिबल वेज है तीनों में से एक चूज करने के लिए? थ्री वेज है क्योंकि तीन तीन चॉइसेस है।
आपके पास दो शूज है, उसमें से एक शूज खरीदना है आपको, सिर्फ एक शूज। तो आपके पास कितने पॉसिबल वेज हैं? टू वेज है। आप आइदर ब्लू शूज खरीद सकते हो या फिर आइदर आप ब्लू शूज खरीद खरीद सकते हो या फिर येलो शूज शूज खरीद सकते हो। और इन सारे टास्क के बीच में क्या है सर? इन सारे टास्क के बीच में क्या है? एंड है। तो आपको क्या करना है सिंपली four into three into two, मतलब फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर वेज है आपके पास एक शर्ट, एक पैंट, एक शूज खरीदने का। वो तो मेरे हिसाब से ऑब्वियस था। क्यों ऑब्वियस था? यहाँ पे हम देख सकते हैं। चलो यहाँ पे हम देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ब्लू, हमारे पास दो शूज है, राइट? एक ब्लू शूज है और एक येलो शूज है। ये बारह ये बारह आपके पास ऑप्शन है, राइट? जब भी आप एक शर्ट और एक पैंट चूज करना चाहते हो, ये बारह के बारह ऑप्शंस आप ब्लू शूज के साथ ट्राई कर सकते हो, राइट? ये सारे सारे जगह आप ब्लू शूज खरीद सकते हो, सारे जगह। तो ये आपके पास पहले बारह वेज हो गए। बाद में आप क्या कर सकते हो, येलो शूज भी तो ट्राई कर सकते हो, मतलब ये सारे बारह बारह ऑप्शंस में आप येलो शूज भी ट्राई कर सकते हो। तो आपके पास और बारह वेज हो गए। तो इन टोटल आपके पास कितने वेज हो गए सर? ट्वेंटी फोर वेज हो गए, राइट? वही हमारा एनालिसिस भी बताता है। आपके पास कितने वेज है सर? ट्वेंटी फोर वेज है। ओके, तो हमने समझा है। अभी इसे थोड़ा आ, मैं आपको यहाँ पे सिर्फ बता रहा हूँ कि आप ब्लू शूज़ के साथ मैच कर सकते हो ये सारे बारह ऑप्शंस को, और फिर आप सारे बारह ऑप्शंस को येलो शूज़ के साथ भी मैच कर सकते हो। तो इन टोटल आपके पास ट्वेंटी फोर वेज बन जाते हैं। ओके, तो ये हमने देख लिया। अभी मल्टीप्लिकेशन रूल जो मैंने अभी अभी आपको बताया उसे समझते हैं। If action A can occur in N one ways, ठीक है, and action B can occur in N two different ways, then the total number of ways for the actions A and B is, जब भी एंड होगा तो number of ways N one, number of ways N two multiply होगा सर। ये मल्टीप्लाई है, ठीक है, ये मल्टीप्लाई है। ओके, इसे हमने समझ लिया। अभी एक और एग्जाम्पल देखते हैं। इस एग्जाम्पल में आपको क्या करना है सर, एक अल्फा न्यूमेरिक कोड आपको जनरेट करना है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अल्फाबेट होना ज़रूरी है।
ठीक है, यहाँ पे अल्फ़ाबेट होना ज़रूरी है, यहाँ पे भी अल्फ़ाबेट होना ज़रूरी है, और यहाँ पे आप डिजिट्स यूज़ कर सकते हो ज़ीरो से लेके नाइन तक, कुछ भी ज़ीरो से लेके नाइन तक। फॉर एग्जाम्पल आपके पास कितने नंबर ऑफ वेज है कोड जनरेट करने के? जैसे आपके पास लेटर्स कितने होते हैं सर? ए टू जेड अगर आप काउंट करोगे ना, आपके पास 26 लेटर्स होते हैं, आपके पास 26 लेटर्स होते हैं। वैसे ही ज़ीरो टू नाइन अगर आप काउंट करोगे, आपके पास 10 डिजिट्स होते हैं सर, आपके पास 10 डिजिट्स होते हैं। अगर आप ज़ीरो को भी काउंट करोगे तो 10 डिजिट्स आएंगे। ओके, तो फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे ए से लेके जेड तक कुछ भी रख सकते हो, राइट? अपने पहले बॉक्स में आप ए से लेके जेड तक कुछ भी रख सकते हो। तो यहाँ पे पास कित-, यहाँ पे आपके पास कितने ऑप्शंस हैं? आपके पास 26 ऑप्शंस हैं। वैसे ही आप सेकंड बॉक्स में भी ए से लेके जेड तक कुछ भी रख सकते हो, अगर रिपीटेशन अलाउड है तो। मतलब अगर आप यहाँ पे ए यूज कर रहे हो फॉर एग्जांपल, यहाँ पे भी आप ए यूज कर सकते हो। मतलब अगर आपने यहाँ पे कोई अल्फाबेट यूज किया और रिपीटेशन अलाउड है तो आप इस बॉक्स में भी वो सेम लेटर यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे भी आपके पास 26 ऑप्शंस हो जाएंगे, यहाँ पे भी आपके पास 26 ऑप्शंस हो जाएंगे। और अगर इन सारे बॉक्स में अगर आप डिजिट्स रखना चाहते हो, रिपीटेशन अलाउड है, तो यहाँ पे भी आपके पास 10 ऑप्शंस हैं, यहाँ पे भी आपके पास 10 ऑप्शंस हैं, यहाँ पे भी आपके पास 10 ऑप्शंस हैं, यहाँ पे भी आपके पास 10 ऑप्शंस हैं। तो number of possible, number of possible, uh, alpha numeric codes, मतलब कितने कोड्स आप तैयार कर सकते हो सर, तो है 26 into 26 into ten power four, ten into ten into ten into ten. इतने पॉसिबल कोड्स आप जनरेट कर सकते हो। अगर क्या कंडीशन दिया गया था मेरे पास कि पहले दो ब्लॉक्स में अल्फाबेट होना चाहिए और बाकी के चार बॉक्स में डिजिट्स होने चाहिए, तो इतने पॉसिबल कोड्स आप जनरेट कर सकते हो। मेरे हिसाब से कोई डिफिकल्टी नहीं है इसमें। पर अभी मैं आपको एक कंडीशन दूं। कंडीशन क्या है सर? कंडीशन बहुत सिंपल है। कंडीशन है repetition is not allowed, repetition is not allowed. तो मैं क्या करूंगा, जैसे कि मैं अगर यहाँ पे ए यूज करता हूं, फॉर एग्जांपल अगर मैं ए यूज करता हूं तो यहाँ पे मेरे पास डी से लेके जेड तक ऑप्शन है यूज करने का। वैसे अगर मैं यहाँ पे जीरो यूज करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास वन टू नाइन तक ऑप्शन है, ठीक है। और फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे, अ, वन यूज कर लिया, तो मेरे पास क्या होगा, यहाँ पे टू से लेके नाइन तक ऑप्शंस हो गए। और फॉर एग्जांपल मैंने सेकंड केस में टू यूज कर लिया नंबर, तो मेरे पास यहाँ पे थ्री से लेके नाइन तक ऑप्शन हो गए, क्योंकि रिपीटेशन अलाउड नहीं है ना। तो हम इन जनरल क्या बोल सकते हैं सर, हम इन जनरल क्या बोल सकते हैं, हम इन जनरल बोल सकते हैं कि इस वाले बॉक्स में मैं 26 लेटर्स में से कोई भी लेटर यूज कर सकता हूँ, राइट। 26 लेटर्स में से कोई भी लेटर यूज कर सकता हूँ। पर इस वाले बॉक्स में क्योंकि यहाँ पे मैंने एक लेटर यूज कर लिया है तो वो मैं यहाँ पे ही नहीं यूज कर सकता, यहाँ पे यूज नहीं कर सकता। तो यहाँ पे मेरे पास सिर्फ 25 लेटर्स का ऑप्शन है। ओके, ये वाले क्या थे सर, ये वाले डिजिट्स हैं, नंबर्स हम यहाँ पे लिख रहे हैं जीरो से लेके नाइन तक। तो यहाँ पे जीरो से लेके नाइन तक सारे ऑप्शन है मेरे पास, तो मैं टेन यूज कर सकता हूँ, टेन डिजिट्स में से कोई भी यूज कर सकता हूँ यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे मैंने जो यूज किया है वो मुझे यहाँ पे यूज नहीं करना है नेक्स्ट में। तो यहाँ पे मेरे पास सिर्फ नाइन ऑप्शंस है, यहाँ पे मेरे पास अभी सिर्फ एट ऑप्शंस हो गए, यहाँ पे मेरे पास सिर्फ सेवन ऑप्शंस हो गए। तो number of possible codes, number of possible codes कितने हैं सर मेरे पास, 26 into twenty five into ten into nine into eight into seven. तो मेरे हिसाब से आपको चीज़ें समझ आ चुकी है और ये बहुत ही क्लियर एग्जाम्पल था आ, समझने के लिए हमें कि हम किस तरह से काउंटिंग करते हैं सर। आते हैं example order of finishes, finishers in the race, finishers है यहाँ पे शायद से, finishers in a race. Problem क्या है समझते हैं, देर आर एट एथलीट, मतलब आठ लोगों ने पार्टिसिपेट किया है to participate in a, to take part in a hundred metre race. What are the possible ways the athletes can finish the race? जैसे कि फॉर एग्जांपल, uh, इसे भी हमें अल्फा न्यूमेरिक कोड जैसे ही सोचना है। आठों में से कोई भी, मतलब आपके पास P one, P two, P three, P four, P five, P six, P seven, P eight, आपके पास एट पीपल है। इन आठों में से कोई भी हो सकता है, राइट? आप कोई भी यहाँ पे लिख सकते हो पहला। तो यहाँ पे आपके पास आठ ऑप्शंस हैं। क्योंकि एक पर्सन को आपने पहला पोजीशन असाइन कर दिया तो सेकंड पोजीशन के लिए आपके पास कितने लोग हो गए सर? सिर्फ सेवन लोग हो गए, राइट? वैसे ही अगर दो यहाँ पे असाइन हो चुके हैं, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे एक पर्सन असाइन हो चुका है, तो यहाँ पे कितने ऑप्शंस हो गए आपके पास? छह लोगों के ऑप्शंस हो गए। मेरे हिसाब से अभी ये बताना डिफिकल्ट नहीं, यहाँ पे पांच लोग हो सकते हैं, यहाँ पे चार लोगों में से कोई भी मैं रख सकता हूँ, यहाँ पे तीन लोगों में से मैं कोई भी रख सकता हूँ, यहाँ पे दो लोगों में से मैं कोई भी एक रख सकता हूँ, और यहाँ पे लास्ट वाला जो भी बचेगा वो उसे यहाँ पे आना होगा। मतलब मैंने क्या बताया, इन आठों में से कोई भी यहाँ पे एक मैं रख सकता हूँ, राइट, पहले पोजीशन के लिए। तो यहाँ पे आपके पास एट वेज है, मतलब आठ लोगों में से आप कोई भी एक चूज कर सकते हो यहाँ पे रखने के लिए।
अगर एक यहाँ पे आपने रख लिया है तो अभी आपके पास सात ही लोग हैं सेकंड पोजीशन असाइन करने के लिए, तो इसलिए यहाँ पे सेवन लिखा है मैंने। अगर यहाँ पे एक पर्सन असाइन हो चुका है, यहाँ पे एक पर्सन असाइन हो चुका है, आपके पास सिर्फ छह लोग हो गए सर थर्ड पोजीशन असाइन करने के लिए, मतलब छह लोगों में से कोई तो एक थर्ड पोजीशन आपको असाइन करना है, राइट। अगर आपने पहला, दूसरा, तीसरा नंबर दे दिया है, आपके पास सिर्फ पांच लोग हो गए अभी, तो पांचों में से कोई तो एक आप फोर्थ पोजीशन के लिए असाइन करोगे। तो वैसे ही मैंने ये eight seven six five four three two one यहाँ पे लिखा हुआ है। तो नंबर ऑफ पॉसिबल वेज, यहाँ पे क्या पूछा है, what are the possible ways the athletes can finish the race is eight into seven into six into five into four into three into two into one. Okay, जैसे इसे आप एट फैक्टोरियल भी लिख सकते हो शॉर्ट में। तो आप, अभी आप मेरे हिसाब से सेंस बना पा रहे हो कि काउंटिंग कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जैसे कि अभी हम फैक्टोरियल टॉपिक देखते हैं। फैक्टोरियल टॉपिक क्या है sir? The product of the first n positive integers. जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपको फाइव फैक्टोरियल किसने बताया, तो फाइव फैक्टोरियल क्या होगा? Five into four into three into two into one. आप देख सकते हो प्रोडक्ट ऑफ, ठीक है, आप मल्टीप्लाई कर रहे हो of first n positive numbers integers, मतलब आपका एन का वैल्यू यहाँ पे क्या है सर? फाइव है, तो वन टू थ्री फोर फाइव का आपने मल्टीप्लीकेशन लिया। वैसे अगर आप एन फैक्टोरियल देखना चाहते हो तो एन फैक्टोरियल क्या होगा? N into n minus one into n minus two, ऐसे आप करते जाओगे कहां तक सर? जब तक आपको वन लास्ट में ना आ जाए, ठीक है। इनफैक्ट आप ऐसा भी समझ सकते हो एन फैक्टोरियल को, n factorial is n into n minus one factorial, right. ये भी हम समझ सकते हैं। तो इसमें भी मेरे हिसाब से कोई डिफिकल्टी नहीं है आपको समझने। वैसे आप फाइव फैक्टोरियल को ऐसा भी लिख सकते थे, five factorial is five into four factorial, क्योंकि आप देख सकते हो right, four into three into two into one क्या है? फोर फैक्टोरियल। तो ये कुछ फैक्टोरियल के बारे में आपको पता होना चाहिए। जीरो फैक्टोरियल क्या होता है सर? वन होता है, ये एज अ फैक्ट ले लो। वन फैक्टोरियल क्या होता है सर? वन फैक्टोरियल भी वन होता है। तो ये कुछ आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है, ये आपको कभी भी यूज हो सकता है आपके मैथमेटिक्स के सब्जेक्ट में। ओके, अभी फॉर एग्जांपल आपको शर्ट्स चूज करना है, मतलब आपको एक शर्ट, आ, आपको शर्ट्स चूज करना है, मतलब आपको तीनों शर्ट्स चूज करने हैं, एक शर्ट नहीं। आपको क्या करना है, फॉर एग्जांपल मैं प्रॉब्लम स्टेटमेंट डिफाइन करता हूं। सबसे पहले प्रॉब्लम स्टेटमेंट डिफाइन करता हूं। आपके पास तीन ऑप्शंस है सर, आपके पास तीन ऑप्शंस हैं और ये तीनों ऑप्शंस आपको खरीदने हैं, पर यहाँ पे ऑर्डर मैटर करता है कि आप किस ऑर्डर में खरीदते हो। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप सबसे पहले ग्रीन टी शर्ट उठाते हो, ठीक है, तो आपके पास क्या क्या ऑप्शन है सर? आप नेक्स्ट वाइट उठा सकते हो, नेक्स्ट ब्लू उठा सकते हो, या फिर अगर आपने पहले ग्रीन उठाया है तो आप बाद में ब्लू उठा सकते हो, बाद में वाइट उठा सकते हो, राइट। तीसरा तरीका क्या हो सकता है, आप पहले वाइट उठाओ तो ग्रीन सेकंड हो सकता है, ब्लू थर्ड हो सकता है। और एक तरीका क्या हो सकता है, अगर आपने वाइट पहला उठाया, ब्लू सेकंड हो सकता है, ग्रीन थर्ड हो सकता है, ओके। और एक तरीका क्या है सर, आपने ब्लू पहले उठाया तो आप ग्रीन पहले उठा सकते हो, वाइट बाद में उठा सकते हो। और एक तरीका क्या है सर, आपने ब्लू अगर पहले उठाया है तो आप वाइट बाद में उठाओ और ग्रीन उसके बाद में उठाओ। तो आपके पास कितने पॉसिबल वेज है सर? आपके पास कितने पॉसिबल वेज है सर? आपके पास सिक्स वेज है। कब? जब आपका ऑर्डर मैटर करता है। आप यहाँ पे अगर देखोगे, आप तीनों शर्ट्स उठा रहे हो, यहाँ पे भी आपको green white blue T shirt मिल रहा है, यहाँ पे भी आपको white green blue T shirt मिल रहा है। इन सारे पॉसिबल वेज में आपको सेम कपड़े मिल रहे हैं। यहाँ पे मैंने क्या बताया, किस ऑर्डर में खरीदते हो वो मैटर करता है मेरे लिए, मैटर करता है। तो फिर ये वाला वे और ये वाला वे अलग बन जाता है, क्योंकि इस वाले वे और इस वाले वे में क्या हो रहा है, यहाँ पे व्हाइट पहला उठा रहे हो और ब्लू बाद में, यहाँ पे ब्लू पहला उठा रहे हो व्हाइट बाद में। हम इन दोनों वेज में सेम कपड़े उठा रहे हैं पर ऑर्डर अलग है ना। और जब भी क्वेश्चन में दिया गया होगा ऑर्डर मैटर्स, तो ये वे और ये वे अलग बन जाता है सर, ठीक है, ये वे और ये वे अलग बन जाता है। तो अभी हमने कुछ अलग देखा है, राइट। अभी हमने कुछ ऑर्डर हमारे लिए मैटर करता है, हमने देखा। जब भी हमारे लिए ऑर्डर मैटर करता है ना, तभी हम इसे बोलते हैं परम्यूटेशंस। जब भी हमारे लिए ऑर्डर मैटर नहीं करता तभी हम उसे कॉम्बिनेशंस कहते हैं। तो वो पार्ट हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ओके, थैंक यू. हम अभी नेक्स्ट लेक्चर में क्या डिस्कस करेंगे सर, एक बार वापस बता देता हूं, हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में क्या डिस्कस करेंगे अभी।
परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस अभी एक्चुअल में स्टार्ट होगा, परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस। अभी तक हमने सिर्फ बेसिक प्रिंसिपल समझा है, किसका सर? काउंटिंग का, और फैक्टोरियल का एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप किया है। अभी हमें एक्चुअल में समझना है परम्यूटेशंस क्या होता है, कॉम्बिनेशंस क्या होता है, उसके लिए फॉर्मूलाज भी हमें डिफाइन करने हैं जो हम फॉर्मूलाज यूज करेंगे। Okay, thank you.